हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई चैनल कुक्वित सुमीता आज हम बना रहे हैं स्पाइसी मसाला पनीर यह आप डेली में बना सकते हैं बहुत ही इजी रेसिपी है तो शुरू करते हैं बनाना तो सबसे बहले मैंने कैरम डाइस जानियन लिए यह मैंने आपको राजमा म मनीतमत पानी ले लेते हैं तेल जभ अच्छे से गरम हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे जिंजर गालिक पेस्ट ध्यान रखें जिंजर गालिक पेस्ट जलना नहीं चाहिए अगर आपको लग रहे ही चिपक रहे है तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और इसके बाद मैंने डाल दिये बड़े बड़े कटे हुए प्यास मैंने प्यास को चाट टुकड़ों में काटा है एक प्यास को और मुझे जब भी लगा थोड़ा पैन पे चिपक रहे है तो मैं हलका हलका पानी का चीटा दे रही हूँ इसके बाद मैंने डाल दिये लाल पिली शिमला मिर्च और फिर हाई फ्लेम पेस को कंटिनुईस चलाना है हमें एक एक दो दो मिनट के बाद हम अपनी नेक्स चीज डाल सकते हैं इसके बाद मैंने डाल दिया 100 ग्राम क्यूब में ही कटा हुआ पनीर और डी सीडेट टमाटर जब जब मुझे लग रहे है चिपक रहे है मैं थोड़ा थोड़ा पानी का चीटा देते जा रही हूँ अब मैं डाल रहे हूँ मसाले, नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला, हल्दी और कसूरी मेथी आप चाहे ही तो हरदनिया भी डाल सकते हैं इस समय और जब मुझे लगा मसाला चिपक की जाएगा तो मैंने एक बाद गैस बंद कर दिया है और मैं इसको अच्छे से चला रही हूँ आपको डेली में कुछ spicy और अच्छा खाने का मन और ग्रेवी बनाने का मन नहीं तो आप यह वादी सबजी बना सकते हैं यह मैंने केरमलाइज जन्यन का पेस्ट ले लिया जो मैंने पीसा था और वो इसमें मिक्स कर लिया अन्यन को आप करके काफी कॉंटिटी में महीने भ अब मैं इसमें डाला नीबुकर रस लेमन जूस डालने के बाद मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसमें हम डाल रहे हैं फ्रेश क्रीम वन टेबल स्पून के करीब अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप घर की मिलाई भी ले सकते हैं कोई जरूरी जरूरी नहीं है कि आप फ्रेश क्रीम यूज करें घर की मिलाई अगर आप यूज करें तो इसमें थोड़ा सा चान के यूज करें ताकि टेक्श्यर जो है सबजी का स्मूध रहे मैंने फिर थोड़ा इसमें गरम पानी डाला है क्योंकि ये बस ये सबजी बन चुकी है हमा कि अवर इसको सॉफ कर ड़ेते हैं तो आप इसको तंदूरी जोटी मिसी रोटी नॉमल परांते के साथ को भी अच्छी सी रोटी के साथ थोड़ी रोटी हो उसके साथ आप इससे अ कर सकते है तो मेरे घर में बहुत पसंद करी जाती है आप भी जरूर बिनाइए गो झाल झाल